धन्यवाद सबसे पहले मैं अपने भाई का जैन चौधरी जी को धन्यवाद कहना चाहता हूं उन्होंने एक छोटी से राज्य से एक छोटी सी पाटी को यहां में निमंतरन करके अपना बड़ा दिल दिखाया है I think जैन्त धाइंक यू गड़ी मच आपने ये जो सम्मान दिया है ये उसी विचारधारह से है कि आप जितने भी पिछरे वर्ग से हो कितनी भी झोटी जगे से हो कितनी भी झोटी राज्य से हो तभी आपका दर्जा सब के लिए एक ही है और वही चौधरी जी का एक सपना था और एक सोज था और आज आपने मुझे यहां में निमंतरन करके आप सब के सामने मुझे एक अफसर दिया है एक मौका दिया है कुछ कहने के लिए अपने राज्य के बारे अपने शेत्र के बारे नौर्थीस्ट के बारे मैं इसको आपका बड़पन समझता हूँ सबसे पहले मैं मुझे एक बात की शांती है कि जेना जी ने मुझे से पहले बात किया उसके बाद हमारे त्रिनमूल कॉंग्रिस के सांसद ने बात किया तो मतलब है कि मेरी हिंदी भी इतनी अच्छी नहीं है मैं कोशिश करूँगा लेकिन कहीं कहीं मैं अगर हिंदी में कुछ चुक आजाए तो आप अपने भाई को माफ कर दीजिये मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है आपके जैसे तो अच्छी नहीं है लेकिन मैं कोशिश करूँगा क्योंकि देश में समवाद होना चाहिए कम्यूनिकेशन होना चाहिए और मुझे लगता है कि अगर आप हमारे बारे भी थोड़ा जानेंगे क्योंकि हम आपके बारे बहुत जानते हैं हम चौदरी जी के बारे बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं शायद बहुत लोगों को ये बात का जानकारी भी नहीं होगा कि मेरे पिता जी मेंबर अफ पार्लिमेंट थे जब चौदरी जी देश के प्राइम मिनिस्टर थे 1979 में तो एक बहुत लंबा सा एक रिलेशन्शिप रहा है और आज चौदरी जी का ये जो डेट अनिवरसरी है लेकिन एक बात मैं याद करना चाहूंगा और हमारे बीच में आज चौदरी अजीत सिंग जी नहीं है लेकिन ये मेरी खुश नसीबी है कि उनके दिहान से पहले मेरी मुलाकात जैन जी के संग उनके घर में हुई थी और उस समय मैं कॉंग्रिस का अध्यक्ष था और मैं कॉंग्रिस पार्टी छोड़ रहा था तो मैंने हमारा उमर भी कम है तो मैंने कुछ कहा कि हम नहीं दड़ते हैं तो उन्होंने एक दो चीज जो मुझे कहा था उस समय और आज मैंने उन बातों में अमल किया और आज मेरे एक छोड़ी सी पार्टी है जिसने अपने पहले इलेक्शन में जीत हासिल करके हम आज त्रुपडा ट्राइबल अटॉनमेस काउनसिल में पावर में है दो महने के अंदर तो उस समय उन्होंने आप लोग ने मुझे महराजा के के जिकर किया है कोई महराजा हूँ नहीं मैं इस हिंदूस्तान में कोई महराज नहीं है एक महराजा था वो एर इंडिया था वो भी बिग गया है हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में कोई राजा नहीं है महराजा नहीं है मैं भी एक ट्राइबल हूँ मैं नौर्थी से आता हूँ हाँ ये अलग बात है कि मेरे पिता या मेरे दादी और मेरे पूर्वजो ने एक सम में तुरुप्रा में उनका राज था आज मैं हिंदुस्तान का हूँ और मैं यहां हिंदुस्तान के बात करने के लिए आया हूँ कोई परिवार के बारे बात करने के लिए नहीं आया तो यह नौर्थीस्ट में शायद आप लोग बहुत लोग को शायद मालूम नहीं होगा कि नौर्टीस्ट एक ऐसा शेत्र है जहां में हमारा परोड़सी बंगलादेश है मियनमार है चाइना है भुटान है और बहुत लोग बोलते हैं तिबेथ है जो चाइना है और हमारा जो कनेक्शन है देश के साथ वो एक बहुत छोटे से रास्ते से जाता है उनको अंग्रेजी में कहते हैं चिकन स्नेक लेकिन अगर आप देखेंगे कि नौर्टीस के बारे हमारे आम भारतियों के बारे क्या जानकारी है बहुत बार जब मैं दिल्ली आता हूं तो सब मेरे नौर् से हो कोई कहते हैं कि आप चाइना से हो आप कोरिया से हो और यह जो दूर है दूरी है यह क्यों है क्योंकि एक प्रोग्राइम है एक सोच है कि एक भारतियों को दूसरे भारतियों से दूर रखा जाए अंग्रेज ने डिवाइड इन रूल पॉलिसी किया था और आज हिंद कि एक हिंदुस्तानी को दूसरे हिंदुस्तानी से अलग रखा जाए कहीं में धरम के नाम में कहीं में जाती के नाम में कहीं में कल्चर के नाम में उनका खाना अलग है इनका खाना अलग है लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ हम लोग दरते नहीं है किसी से और मैंने जैन भाई से एक चीज देखा है किसान अंदोलन में एक चीज देखा है कि आप लोग भी दरते नहीं है किसी से जो भी साशन अभी मुझसे पहले शरद यादिर जी ने एक बात कहा था कि situation इस देश में ऐसा आ चुका है कि emergency से खराब है ये जो परिस्थिती है क्यों है ये भै से ये परिस्थिती बनता है अगर हिंदुस्तान में अगर भारत में हमें democracy true form में चाहिए तो आपको आपकी संख्या जितनी भी कम हो कुछ फरक नहीं पड़ता है आपको एक रहना पड़ेगा आपको निडर होकर न्याय के लिए लड़ना पड़ेगा बहुत लोग कहते हैं कि आपकी संख्या तो बहुत कम है आप तो नौर्टीज से है आपकी संख्या बहुत कम है लेकिन संख्या सोच से बड़ी नहीं होती है यहां में अगर एक नौर्टीज का एक छोटा सा लीडर यहां आकर चौदरी चरन सिंग के बारे बात कर रहा है तो मतलब है कि चौदरी चरन सिंग का सोच आज भी नौर्टीज में जिन्दा है मैं यहां में हमारे संग मनोज जाजी हैं हम पिछले हफते लंडन गए थे पार्लिमेंट में हमारी बात हुई ऑक्सवर्ड गेमरेज उनिवर्स्टी में ब्रिज इंडिया में आईडिया जो इंडिया के बारे बात हुई ये बात मैंने मनुज जाजी से बात नहीं की थे मैं अभी बोल रहा हूँ मैं आपको एक उधारन देना चाहता हूँ कि नौर्टी इसके बारे क्या सोचा जाता है मैं पार्लिमेंट में हमारा एक भाशन था जाने से पहले वहां में ब्रिडिश के MPs थे हिंदुस्तान के बहुत MPs थे dignitaries थे मैं अपना बात रखने जाने वाला था तो एक High Commission का एक Official आकर मुझे कहता है प्रद्योग हिंदुस्तान के खिलाफ कुछ मत कहना तो मैंने का भाई साब क्यूं आप इतने लोग है यहां में इस कमरे में आपने मेरे पास आकर ही क्यूं कहा कि हिंदुस्तान के खिलाफ कुछ मत कहो तो वो चुप रहा तो मैंने उनको बोला आप जानते हैं कि मेरे दादी ने ही इंस्ट्रूमेंट व एक्सेशन में साइन करकर हम हिंदुस्तान का एक अंग बने आप मुझे ही क्यूं टार्गेट कर रहे हो इस कमरे में तो बहुत लोग है यह सोच है कि नौर्टीज का एक जन जाती यह सिर्फ वाइलेंस से अपना बात रख सकता है वो देश को मानता न जाती वाइलेंस से ही अपना बात रखता है और देश द्रूही है इस सोच को तोड़ने के लिए हमने बहुत संघर्ष किया है और आज मैं यहां में आपको बोल सकता हूं कि हमारे ही राज्य से बहुत बड़े लीडर्स हैं जिन्होंने कहा था अरे जाट का तो कोही सोच न सोच को तोड़ने के लिए इस सोच को तोड़ने के लिए एक जंगल में बैठा हुआ जन जाती भी आपके साथ तैयार है आप शंधर्ष करो आज हमारा भाशा खत्रे में हैं मैं हिंदी नहीं बोल सकता हूं मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन मैं हिंदी से आपसे समवाद कर रहा हूं लेकिन मेरा भी एक भाशा है कोग बॉरॉक जो टिवेटो बर्मीज है आज हमें कहा जाता है कि आप उस भाशे में बात मत करो हमारा पक्वान अलग है तो का जाता है नहीं अगर आपने यह नहीं कहा यह नहीं खाया तो आप हमारे देश के नहीं हो सकते हो हमारा जो वस्त्र है रिगनाए ट्राइबल लोग हम लोग पहनते हैं बोलते नहीं जब तक आप यह नहीं वस्त्र पहनोगे तो आप देश के नहीं हो यह कैसा देश है यह देश यह देश सिर्फ एक भाशा के आधार में एक खाने के आधार में यह वस्त्र के आधार में नहीं बना था आज आज नौर्टीज के बारे कोई बात नहीं करता है दिल्ली में खानवा किट में क्या हुआ है उसके बारे सब बात करते हैं आज गाउं के बारे कोई बात नहीं करता है मुझे लगता था कि 39 दूर है आज यहां आकर सुनने में मुझे लगता है कि हर्याना उत्तरब्रदेश का गाउं पंजाब का गाउं राजिस्ठान का गाउं भी दिल्ली से दूर हो चुका है मैं यहां से वापस नौर्टीज जाऊंगा और मैं यह बोलूंगा कि हम तो छोटे हैं लेकिन छोटे असल में वो है जो आज सत्ते में हैं क्योंकि उनके दिल उनका दिल उनका सोच छोटा है चौधरी चरन सिंग्जी का सोच इस आइडियास इस इवन मौर्स्ट्रॉंगर टुड़े वन आई सी मिस्टर जेना जी टॉकिंग फ्रॉरिसा वन आई सी सम्वन टॉकिंग विंगॉल वन आई सी योगिंद्र यादव जी जब मैं आप सब को देखता हूं तो मुझे एक ब करो क्योंकि आप अकेले नहीं हो और मैं आपको बोलना चाहता हूं यह जो आपका संघर्ष है यह जो आपका सोच आप कायम रखिये इस जंग में अगर मैं अपने आपको राजा समझूंगा तो मैं हारूंगा अगर मैं आपके संग इस जंग में अकेला मैंने आपको अकेल चुछला तो मैं हारूंगा क्यूंकि अकेले बात कर ये जीतते हैं इसके लिए मैं एक दिन देखना चाहता हूं जहां मैं चौधरी चरंसिंह जी थे और आज मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि किसान का बेटा इस देश का बजान मंतरी ज्यू नहीं बन सकता है एक उड़ेसा से एक व्यक्ति इस देश का बदान मंत्री जो नहीं बन सकता है ये देश ये देश को अगर आपको बचाना है जैन चोदरी मुझे सुनाइने ने पड़ा भाई अब जैन भाई मैं जाट बन चुका हूँ आप सबको भी मैं ट्राइबल बना कर छोड़ूंगा इतना ही बात रखके मैं आप सबको कहना चाहता हूँ कि मैं आपका आभारी हूँ आपने मुझे यहां में एक मौका दिया और पर बाई सबको दो आप सबको कहा दो आप सबको कहा हूँ ये कंदो सब्सक्राइब तरी वहार के लिएনurgia आप से मिलते हैं जी बाद मैं यही बोलकर अपना बात आज यहां में समाप्त करता हूँ मैं आया था यहां में 39 से एक जनजाती लीडर बनके मैं वापस एक जाट बनके जा रहा हूँ किसान बनके जा रहा हूँ एक ही बिंती है मेरे भाई को आप ऐसा दर्जा दीजिए क्योंकि इनका ये इमांदार इंसान है आज तक इनके अंदर अहंकार नहीं है और इनके अंदर किसी ने कहा कूल है मैं कहता हूँ बहुत कूल है आप और जितने शांध है आप उतने अंदर उनका अंदर